Hoshiarpur Lok Sabha के लिए आज एक तरह से ऐतिहासिक दिन है। भगवंत मान साहब Hoshiarpur लोकसभा के लिए आठ सौ सड़सठ करोड़ रुपए का पैकेज Hoshiarpur लोकसभा के लिए लेके आए हैं। भगवंत मान साहब का मेरे पास फोन आया, उन्होंने कहा कि सर आज आपको Hoshiarpur आना है। बिल्कुल, आज Hoshiarpur के लिए ऐतिहासिक दिन है जब आठ सौ सड़सठ करोड़ रुपए का पैकेज हम अनाउंस करने जा रहे हैं। मैं मान साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि इतने अच्छे मौके पर मुझे आज आमंत्रित किया और आपके बीच में आने का मौका दिया। मैं नहीं समझता पचहत्तर साल के इतिहास में आज तक कभी ऐसा हुआ होगा कि किसी भी सरकार ने, किसी भी नेता ने Hoshiarpur को तरक्की करने के लिए, विकास करने के लिए इतना बड़ा पैकेज, इतने करोड़ रुपए एक साथ Hoshiarpur को कभी कोई सरकार देके गई होगी। आज पहली बार हो रहा है। और मैं देख रहा था इसके जरिए अस्पताल बनेंगे, मोहल्ला क्लिनिक बनेंगे, पानी की सप्लाई के प्रोजेक्ट आ रहे हैं, गंदगी साफ करने के सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगेंगे, सड़कें बनेंगी, प्लेग्राउंड बनेंगे, मैदान बनेंगे, इतने सारे प्रोजेक्ट हैं पूरे Hoshiarpur के अंदर खुशहाली और तरक्की के लिए। ये बहुत ही शानदार पैकेज Hoshiarpur के लिए आज ऐलान किया जा रहा है। सबसे बड़ा इसमें है कि Hoshiarpur के अंदर एक मेडिकल कॉलेज बनाया जाएगा। जैसा भी मान साहब ने बनाए बताया, आज Punjab के अंदर चार मेडिकल कॉलेज हैं। एक मेडिकल कॉलेज अंग्रेज बना के गए थे, उसके बाद पचहत्तर साल में तीन मेडिकल कॉलेज बने। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद आज तक केवल तीन मेडिकल कॉलेज बने, पटियाला, फरीदकोट और मोहाली। पचहत्तर साल में तीन मेडिकल कॉलेज बने और अभी डेढ़ साल हुए आम आदमी पार्टी की सरकार को, हमने पांच मेडिकल कॉलेज बनाने का ऐलान कर दिया। पांच मेडिकल कॉलेज, ये पांचों बनेंगे Hoshiarpur में, कपूरथला में, संगरूर में, मलेरकोटला में और मोगा में। तो जो काम पचहत्तर साल के अंदर हुआ, उससे दुगना काम पांच साल के अंदर Punjab के अंदर करके दिखाएंगे आप लोगों को। यह मेडिकल कॉलेज बनेगा। मेडिकल कॉलेज का आइडिया कैसे आया? मान साहब बता रहे हैं, जब यूक्रेन के अंदर, यूक्रेन और रशिया का युद्ध हुआ, यूक्रेन के अंदर हमारे कई बच्चे मेडिकल की पढ़ाई पढ़ रहे थे, वो छोड़ छोड़ के वापस आए। उनमें साढ़े तीन सौ बच्चे Punjab के थे।
बड़े दुख की शर्म की बात है, यूक्रेन एक छोटा सा देश है, हमारे देश भारत जैसे इतने बड़े देश के बच्चों को एक छोटे से यूक्रेन जैसे देश में पढ़ने के लिए जाना पड़ता है। जब वो साढ़े तीन सौ बच्चे Punjab लौट के आए, तब भगवंत मान साहब ने तय किया कि मैं इतने सारे मेडिकल कॉलेज बनाऊंगा Punjab के अंदर, इतने बनाऊंगा कि Punjab के बच्चे तो पढ़ेंगे ही, दुनिया भर के सारे बच्चे आके Punjab के अंदर पढ़ाई किया करेंगे, Punjab को एजुकेशन का हब बनाया जाएगा। इसमें बच्चे केवल पढ़ाई नहीं करेंगे, यहां पे चार पांच सौ बेड का अस्पताल भी बनेगा। Hoshiarpur की बहुत बड़े स्तर के ऊपर तरक्की होगी। 500 बेड का अस्पताल बनाया जाएगा जिसमें 100 बच्चों को हर साल मेडिकल की डिग्री दी जाएगी। 33 मोहल्ला क्लिनिक बनाए जाएंगे। मोहल्ला क्लिनिक मतलब पूरे Punjab के अंदर अभी तक साढ़े छह सौ मोहल्ला क्लिनिक बनाए जा चुके हैं, साढ़े छह सौ। गांव-गांव के अंदर मोहल्ला क्लिनिक बन रहे हैं, गली-गली के अंदर शहरों में मोहल्ला क्लिनिक बन रहे हैं। मोहल्ला क्लिनिक अगर जिसको नहीं पता, मोहल्ला क्लिनिक मतलब आपके गांव के अंदर एक क्लिनिक बनेगा, एयर कंडीशन्ड क्लिनिक बनेगा, उसमें डॉक्टर बैठेगा, उसमें सारी दवाइयां फ्री होंगी, सारे टेस्ट फ्री होंगे, सारा इलाज फ्री होगा। आप बस जाओ और अपना इलाज करा के ले आओ। 33 मोहल्ला क्लिनिक Hoshiarpur के अंदर अगले कुछ दिनों के अंदर बनाए जाएंगे। इसके अलावा साढ़े पांच सौ गांव के अंदर प्लेग्राउंड बनाए जाएंगे। मुझे लगता है जो बच्चे भटक जाते हैं, जो बच्चे नशा करने लग जाते हैं, अगर प्लेग्राउंड बनेंगे चारों तरफ तो बच्चे नशा करने के बजाय प्लेग्राउंड में खेलने के लिए जाएंगे और नशे से धीरे-धीरे बच्चे, जगह-जगह गांव-गांव के अंदर लाइब्रेरियां बनाई जाएंगी, नशा करने की बजाय बच्चों को पढ़ने की आदत डाली जाएगी। तो पूरे पं-, पूरे Hoshiarpur के लिए ये बहुत बड़ा पैकेज है, ऐतिहासिक पैकेज है। मैं मन में सोच रहा था, पिछली बार आप लोगों ने यहां से सोम प्रकाश जी को जिता के भेजा था संसद में। सोम प्रकाश जी ने कभी शक्ल दिखाई आप लोगों को पिछले 5 साल के अंदर? अभी दोबारा वोट मांगने के लिए आएंगे। इसके पहले हमारी सरकार के पहले कैप्टन अमरिंदर साहब की सरकार थी। कैप्टन अमरिंदर साहब ने कभी Hoshiarpur में आके अपनी शक्ल दिखाई? उसके पहले बादल साहब की सरकार थी, 10 साल उनकी सरकार थी। बादल साहब कभी Hoshiarpur आए?
मैं सोच रहा था जितनी बार बादल साहब, अमरिंदर साहब, सोमपाल साहब सारे मिला के जितनी बार Hoshiarpur नहीं आए, दुख में काम नहीं आएंगे। कभी सोमपाल ने मुड़ के आपको नहीं देखा वोट लेने के बाद, उन्होंने कभी मुड़ के आपका हालचाल नहीं पूछा। कैप्टन अमरिंदर साहब ने कभी आपकी सुध नहीं ली, बादल साहब ने कभी आपकी सुध नहीं ली। आपका बेटा, आपका भाई भगवंत मान 24 घंटे आपके बीच में रहता है। इस बार जब मौका मिले तो भगवंत मान का हाथ मजबूत करना। जितने आप भगवंत मान के हाथ मजबूत करोगे उतने ज्यादा आपके काम कर सकते हैं। आज साढ़े आठ सौ करोड़ का पैकेज देके जा रहे हैं, इनके हाथ मजबूत करोगे, गांव-गांव के अंदर तरक्की की ऐसी धारा बहेगी कि कभी किसी ने देखी नहीं होगी।